Hello friends, welcome to Roshan Ki class YouTube channel. आप सभी का आज की इस वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम देखेंगे यहाँ पे RRB NTPC exam analysis 27 March का सेकेंड शिफ्ट का। इसमें हम देखेंगे जीके जीएस और करंट अफेयर के जो भी क्वेश्चन आए हैं उसके यहाँ पे वो करेक्ट क्वेश्चन देखेंगे, उसके साथ ही साथ करेक्ट आंसर भी यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा और रेगुलर बेसिस पे ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है, उस पर क्लिक करेंगे तो एक बेल आइकन आएगा, उसको दबा लीजिए, क्योंकि मैं नेक्स्ट मंथ से यानी कि अप्रैल से आरआरबी ग्रुप डी का यहाँ पे क्लासेस स्टार्ट कर रहा हूँ। अगर आप लोग आरआरबी ग्रुप डी की यहाँ पे तैयारी करना चाहते हैं रेगुलर बेसिस पे तो सब्सक्राइब जरूर करिए दोस्तों, और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन है, एडवर्ड लुटियंस ने 1921 में क्या बनवाया था? तो यहाँ पे आप लोगों को मैं बता दूँ, एडवर्ड लुटियंस ने 1921 में भारत का जो संसद भवन है उसका निर्माण कराया था। और टोटल यहाँ पे एक्स्ट्रा यहाँ पे मैं आप लोगों को फैक्ट्स इसलिए बता रहा हूँ कि रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इस संसद भवन को बनाने में उस समय 1921 में 83 लाख रुपए लगे थे। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, कुछ बच्चों ने मुझे यहाँ पे भेजा था GUI का फुल फॉर्म, लेकिन कुछ बच्चों ने यहाँ पे मुझे बोला, ज़्यादातर बच्चों ने GEO का फुल फॉर्म क्या है। तो GEO का फुल फॉर्म होता है ग्लोबल इकोसिस्टम ऑर्गेनाइजेशन। लेकिन यहाँ पे एक्स्ट्रा देख लेते हैं क्वेश्चन, GUI का फुल फॉर्म अगर आपसे पूछता है कंप्यूटर से रिलेटेड है, तो GUI का फुल फॉर्म होता है graphical user interface, graphical user interface. Next question है, UN का नाम किसने दिया? यूनाइटेड नेशन जो ऑर्गेनाइजेशन है उसका नाम किसने दिया? तो अमेरिका के राष्ट्रपति थे फ्रैंकलिन डेलानो रूजवेल्ट, इन्होंने 24 अक्टूबर 1945 को यूनाइटेड नेशन का नाम दिया था। चौथा क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चौथा क्वेश्चन है, WTO की डायरेक्टर जनरल एनगोजी ओकोंजो किस देश से संबंधित है? तो WTO की ये करंट अफेयर का क्वेश्चन था, 2021 में अभी बनी है हाल ही में। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन WTO का फुल फॉर्म है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की डायरेक्टर जनरल बनी है एनगोजी ओकोंजो, ये आपके नाइजीरिया देश से बिलोंग करती हैं। अगला क्वेश्चन है पांचवा, सार्क के देशों में निम्न में से कौन सा शामिल नहीं है देश? वहाँ पे चार ऑप्शन दिए होंगे, उसमें से तीन देश सार्क के सदस्य होंगे, एक देश आपका सार्क का सदस्य नहीं होगा। आप बताइएगा कौन सा देश था। यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूँ, क्योंकि ऑप्शन बेस्ड क्वेश्चन है, आप ऑप्शन नहीं बताएंगे मुझे तो मैं बता नहीं पाऊंगा कि कौन सा देश उसमें दिया गया था कि कौन सा नहीं है। लेकिन गारंटी है कि तीन देश सार्क के सदस्य होंगे, एक ही सार्क का सदस्य नहीं रहा होगा। सार्क के सदस्य देख लेते हैं, अफगानिस्तान है, बांग्लादेश है, भूटान है, भारत है, मालदीव है, नेपाल है, पाकिस्तान है और श्रीलंका है। टोटल आपके यहाँ पे 8 देश हैं। इससे रिलेटेड इसके अलावा एक कोई देश दिया होगा वो आपका सार्क का सदस्य नहीं होगा। अगर ये पूछता है कि सार्क का यहाँ पे स्थापना कब किया गया था, तो सार्क की स्थापना की गई थी 8 दिसंबर 1985 को। मुख्यालय अगर पूछता है सार्क का मुख्यालय कहाँ है, तो आपका काठमांडू नेपाल में है।
अगला है विश्व का सबसे बड़ा नमक रेगिस्तान कहाँ पे है? तो विश्व का सबसे बड़ा नमक रेगिस्तान अगर पूछा गया है तो ये क्लियर करिएगा क्वेश्चन कि विश्व का पूछा गया था कि भारत का पूछा गया था। भारत का पूछा गया हो तो आप कमेंट करिएगा, मैं उसका आंसर बता दूंगा आप लोगों को। विश्व का अगर पूछा गया कि सबसे बड़ा नमक रेगिस्तान कहाँ पे है तो बोलीविया में है। इसका नाम है सलार दे उयूनी, सलार दे उयूनी नाम है, बोलीविया में है। ये विश्व का सबसे बड़ा नमक रेगिस्तान है। सातवां क्वेश्चन है, स्वेज नहर किस देश में है? स्वेज नहर के बारे में रिलेटेड क्वेश्चन आपसे अभी मॉर्निंग शिफ्ट में भी पूछा था, अभी शाम के शिफ्ट में भी पूछा, इसके पहले भी कई बार स्वेज नहर से पूछ चुका है क्वेश्चन। स्वेज नहर सबसे पहले यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे जो क्वेश्चन था उसका आंसर देख लेते हैं। तो स्वेज नहर इजिप्ट में है, यानी कि मिस्र में है। अगर ये पूछता है कि स्वेज नहर किस किस महासागर को विभाजित करती है, दो महासागर को डिवाइड करती है, तो भूमध्य सागर और लाल सागर को यहाँ पे स्वेज नहर डिवाइड करती है। आठवां क्वेश्चन देखते हैं। आठवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा था ग्लूकोज में कार्बन के कितने अणु होते हैं? तो ग्लूकोज में कार्बन के 6 अणु होते हैं, क्योंकि ग्लूकोज के यहाँ पे मैं फार्मूला दिखा देता हूँ, C6H12O6 है, यानी कि कार्बन के 6 अणु हैं, हाइड्रोजन के 12 अणु हैं और ऑक्सीजन के 6 अणु हैं। तो यहाँ पे कार्बन का पूछा तो C6 है, यानी कि 6 कार्बन के अणु हैं ग्लूकोज में। अगला क्वेश्चन यहाँ पे प्रोपेन का रासायनिक सूत्र पूछ लिया गया था। प्रोपेन का रासायनिक सूत्र होता है C3H8, यानी कि कार्बन के 3 अणु हैं और हाइड्रोजन के 8 अणु हैं प्रोपेन के अंदर। अगला क्वेश्चन था 2019 का महिलाओं का हैंडबॉल एशियन यूथ चैंपियनशिप किस शहर में आयोजित हुआ था? तो 2019 का यूथ चैंपियनशिप हैंडबॉल का महिलाओं का जयपुर में आयोजित किया गया था, जयपुर में। इसका जयपुर करेक्ट आंसर होगा। 11th number का क्वेश्चन है, मणिपुरी नृत्य में किस भगवान का मंचन किया जाता है? मणिपुरी जो नृत्य होता है उस नृत्य में किस भगवान के बारे में, किस भगवान का मंचन मतलब किस भगवान का के बारे में दिखाया जाता है उस नृत्य में? तो यहाँ पे राधा कृष्ण के प्रेम के बारे में दर्शाया जाता है, भगवान राधा कृष्ण यहाँ पे आंसर हो जाएगा। आपके ऑप्शन में भगवान राधा कृष्ण रहे होंगे, वो आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है 12 नंबर का, जीने का अधिकार राइट टू लिव किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है, यानी कि किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो राइट टू लिव यानी कि जीने का अधिकार अनुच्छेद 21 में, यानी कि अनुच्छेद 21 में से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, 13 नंबर का क्वेश्चन है, 2000 की नोट का डायमेंशन यानी कि उसका आकार कितना बड़ा है? तो 66 मिलीमीटर उसकी चौड़ाई है, यानी कि उसको जो नोट की एक पतला वाला हिस्सा होता है, छोटा वाला हिस्सा, उसका 66 मिलीमीटर होता है, और जो लंबा वाला हिस्सा होता है लंबाई उसकी 166 मिलीमीटर है। अगर ये पूछता है रिलेटेड क्वेश्चन, क्योंकि पूछता है और ये जरूर पूछता है कि नोट पे किसका फिगर है, काफ़ी बार पूछा जा चुका है, जैसे 500 की नोट पे, 200 की नोट पे किसका फिगर है, किसका चित्र है। तो यहाँ पे 2000 की नोट पे अगर पूछता है तो 2000 की नोट में मंगलयान का फिर चित्र पीछे की तरफ छपा हुआ है। आगे की तरफ तो महात्मा गांधी जी का है, लेकिन पीछे की तरफ पूछता है कि पीछे की तरफ किसी भी नोट का उठा के पूछ लेगा। यहाँ पे 2000 से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा तो मैं 2000 का बता रहा हूँ। 2000 की नोट पे पीछे की तरफ मंगलयान का चित्र छपा हुआ है।
11वीं पंचवर्षीय योजना में कितनी सोलर सिटी है? 11वीं पंचवर्षीय जो योजना थी उसके अंतर्गत कितनी सोलर सिटी यहाँ पे बनाई गई थी? तो 60 सोलर सिटी यानी कि सौर ऊर्जा से की सिटी शहर यहाँ पे 60 है। इसका आंसर करेक्ट है 60। अगला क्वेश्चन है, लखनऊ से 1857 की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? लखनऊ से 1857 की क्रांति का नेतृत्व किया था बेगम हजरत महल जी ने। अगला क्वेश्चन है, क्लोरीन का पेड़ों में क्या कार्य है? क्लोरीन जो होती है पेड़ों के अंदर उसका क्या कार्य होता है? तो क्लोरीन का कार्य होता है पर्णहरित का। 17 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, पैराग्राफ फॉर्मेटिंग का शॉर्टकट की। तो पैराग्राफ फॉर्मेटिंग का किस चीज़ के लिए फॉर्मेट करना है ये पहले तो क्लियर होना चाहिए, लेकिन अगर यहाँ पे नॉर्मल क्वेश्चन अगर पूछा गया पैराग्राफ फॉर्मेटिंग का शॉर्टकट की, तो Ctrl+L + space एक दबाएंगे तो वो फॉर्मेट कर देगा पैराग्राफ को। अगला क्वेश्चन है आज की वीडियो का अंतिम क्वेश्चन, नीति आयोग के उपाध्यक्ष के बारे में पूछा। मैं हर वीडियो में अगर आप मेरी रेगुलर बेसिस पे आप एनालिसिस देखते होंगे RRB NTPC की, तो मैं कई बार बता चुका हूं कि नीति आयोग से क्वेश्चन जरूर पूछेगा। अध्यक्ष पूछ सकता है, उपाध्यक्ष पूछ सकता है, CEO पूछ सकता है, चीफ एग्जीक्यूटिव जो ऑफिसर होते हैं उसके बारे में पूछ सकता है। तो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के अगर बारे में पूछे तो अमिताभ कांत जी हैं। और यहाँ पे आज के क्वेश्चन में पूछा गया था नीति आयोग के उपाध्यक्ष, तो उपाध्यक्ष हैं राजीव कुमार जी। अगर अध्यक्ष पूछता है कि नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है, तो नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होता है? भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। तो इस समय प्रेजेंट टाइम में प्रधानमंत्री कौन है? प्रेजेंट टाइम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं। तो नीति आयोग के अध्यक्ष हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। इसकी स्थापना किस आयोग के स्थान पर की गई थी? तो यहाँ पे आपका प्लानिंग कमीशन है, उसके जगह पे नीति आयोग की स्थापना की गई थी। तो दोस्तों ये थे आज के करंट अफेयर्स GK GS के क्वेश्चन। आशा करता हूँ आप लोगों को क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे। अगर आप लोग आज का एग्जाम दे के आए हैं तो बताइएगा इसमें से कितने क्वेश्चन आए हुए थे एग्जाम में, और जो भी बच्चा इसके अलावा क्वेश्चन बताता है मैं उसके क्वेश्चन को पिन कर दूंगा कमेंट बॉक्स में, जो भी कमेंट करेगा उसके कमेंट को पिन कर दूंगा, जिससे वो कमेंट ऊपर हाईलाइट होकर आएगा। और कोई भी बच्चा अगर आने वाले शिफ्ट में उसका एग्जाम है, अगर ये वीडियो देख रहा है तो नीचे कमेंट जाके जरूर देखे, जिससे उसको एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी देखने को मिल जाए। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा। रेगुलर बेसिस पे RRB NTPC की, RRB group D की तैयारी करने के लिए Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल से जुड़ जाइए। नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए, जिससे मैं आप लोगों की कोई भी हेल्प करने के लिए यहाँ पे वीडियो अपलोड करता हूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।